हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक और वीडियो में। आज हम सीखेंगे फेसबुक पेज को कैसे डिलीट करेंगे अपने फ़ोन से। मान लीजिए आपके पास में फेसबुक पेज काफ़ी सारे हैं या तो फिर फेसबुक पेज को आप डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे डिलीट करेंगे, बिल्कुल ईजिली तरीका से जानेंगे इस वीडियो में। ये सभी चीज़ देखने के लिए वीडियो पे बने रहिए। चलिए वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले अपने फ़ोन में देख लीजिए, जहाँ पर भी आपके फ़ोन में फेसबुक एप्लीकेशन है, फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद में फेसबुक का जो इंटरफेस है कुछ इस टाइप की आपकी फ़ोन की डिस्प्ले पर शो हो जाएगा। इसमें आपको Facebook Page Delete करना है। डिलीट करने के लिए फ़ोन की सबसे राइट कॉर्नर में आपको एक थ्री लाइन बटन देखने को मिलेगा, साथ ही डीपी इमेज भी देखने को मिल जाएगा। तो थ्री लाइन बटन पे टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे जो मेरा फेसबुक अकाउंट का जो लॉगिन है फिलहाल में, तो हमें फेसबुक पेज को यहाँ पे स्विच करना पड़ेगा। तो चलिए फेसबुक पेज को स्विच करने के लिए ये जो फेसबुक का जो पेज का जो डीपी है उस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में यहाँ पे स्विच टू जो आपका फेसबुक का जो पेज का नाम होगा वो देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे है फेसबुक पेज, यहाँ पे स्विच हो गया। होने के बाद में दोबारा से हमें थ्री लाइन बटन पे टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे जो फेसबुक पेज का जो आपका नाम होगा वो देखने को मिलेगा, उसका डीपी देखने को मिल जाएगा। अब इसमें आपको देखने को मिलेगा एक सेटिंग का आइकॉन यानी सेटिंग का बटन, इस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में यहाँ पे सबसे ऊपर में देखने को मिलेगा पेज, पेज सेटिंग में आपको देखने को मिलेगा फोर जो नाम होगा आपका फेसबुक पेज का जो नाम होगा, या तो हो सके तो आपके पास में दो तीन चार पाँच से भी अधिक पेज है तो सारे के सारे लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो जिसको आप डिलीट करना है उस वाले उस वाले आपको पेज पे टच करना पड़ेगा। तो फेसबुक पेज सेटिंग है, यहाँ पे देखने को मिलेगा पेज सेटिंग फोर आपका नाम देखने को मिलेगा, उस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में एक नया इंटरफेस आपकी फ़ोन की डिस्प्ले पे शो हो जाएगा। यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जो फेसबुक का पेज का नाम देखने को मिल जाएगा। इसमें स्क्रॉल डाउन करके नीचे करेंगे, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फेसबुक पेज इंफॉर्मेशन। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो फेसबुक पेज इंफॉर्मेशन है, इसमें आपको तीसरे नंबर पे देखने को मिलेगा एक्सेस एंड कंट्रोल। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक्सेस एंड कंट्रोल है, इस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में एक नया इंटरफेस आपकी फ़ोन की डिस्प्ले पे शो हो जाएगा, डीएक्टिवेट एंड डिलीट का जो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें आपको ये जहाँ पे लिखा हुआ है टेम्प्रोरी डीएक्टिवेट और परमानेंटली डिलीट your page, तो इस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। एक तो आप अपने पेज को डीएक्टिवेट कर सकते हैं, दूसरा आपको देखने को मिलेगा डिलीट पेज। तो आप कुछ टाइम के लिए डिसेबल करना चाहते हैं यानी टेम्प्रोरी डिसेबल करना चाहते हैं, डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, तो पहले वाले ऑप्शन पे रहने दीजिए। आप चाह रहे कि अपना पेज को हमेशा के लिए यानी परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, तो इसके लिए दूसरा नंबर आपको यहाँ पे चूज करना पड़ेगा। तो फेसबुक जो जो फेसबुक का जो पेज है, पेज डिलीट करने के लिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा डिलीट पेज, यहाँ पे देख सकते हैं, इसे हम चूज कर लेंगे क्योंकि हमें डिलीट करना है तो हम डिलीट पेज का यहाँ पे ऑप्शन चूज करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पे टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे जो कुछ आपको पूछा जाएगा कि किस कारण से आप फेसबुक का जो पेज है वो डिलीट करना चाहते हैं, तो जो भी आपको रीजन लगे अपना यहाँ पे रीजन देके सबमिट कर देंगे। यहाँ पे चले तो हम यहाँ पे रीजन चूज कर लेते हैं, माई अकाउंट वाज हैक, ये वाले रीजन को हम सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पर टच करेंगे। टच करने के बाद में इसमें स्क्रॉल डाउन करके नीचे को आएंगे, यहाँ पे सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा, कौन कौन सा डाटा आपका डिलीट हो जाएगा ये सारे देखने को मिल जाएगा। तो इसमें आपका जो है हमें कंटिन्यू का एक ऑप्शन देखने को मिल गया, तो कंटिन्यू वाले बटन पे टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे जो आपका जो फेसबुक अकाउंट का जो पासवर्ड होगा वो पासवर्ड आपसे मांगा जा रहा है, तो वो पासवर्ड आप यहाँ पे टाइप करना है। इंटर पासवर्ड लिखा है, तो इस वाले बॉक्स में जो भी आपका फेसबुक अकाउंट का जो पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको टाइप करना है। तो चलिए पहले यहाँ पे पासवर्ड टाइप कर लेते हैं। पासवर्ड टाइप करने के बाद में कंटिन्यू वाले बटन पर टच करेंगे। इसके बाद में एक नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, आपका जो कंफर्म आपका जो डिलीट का जो ऑप्शन देखने को मिलेगा, डिलीट जो पेज का नाम होगा वो पेज देखने को मिल जाएगा, उसका नाम पेज एंड इंफॉर्मेशन, यह सारे डिलीट हो जाएगा। अब ये कह रहे हैं कि आपका जो पेज है यहाँ से फाइनली आप डिलीट हो जाएगा। डिलीट करने के लिए आपका मन हो ना डिलीट करने के लिए तो कैंसिल करके पीछे आ जाए। यदि करना पूरा मन बना ले कि आपको Facebook Page Delete करना है तो डिलीट करने के लिए कंटिन्यू वाले बटन पर टच करके इसे यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो फेसबुक का जो पेज होगा वो आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद में डिलीट पेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर टच करके आप डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पर है कि, कि जैसे आप डिलीट करने के बाद में भी आप 30 दिन के अंदर यदि चाह रहे कि वही अकाउंट को हम दोबारा से रीएक्टिवेट कर ले, यानी दोबारा से चालू करेंगे तो हो जाएगा। 30 के बाद जो भी डेट में आप आ जाओगे फिर उसके बाद इस पेज को आप रिकवर नहीं कर सकते, यानी रीएक्टिवेट नहीं कर सकते। तो फाइनली आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट पेज पे टच करेंगे। टच करने के बाद में आपका जो पेज है वो फाइनली यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जो मेरा जो पेज था वो डिलीट हो चुका, क्योंकि देख सकते हैं पेज का कोई भी नाम वगैरह नहीं, ये हट गया। तो फाइनली जो है फेसबुक पेज है जो मेरा डिलीट हो गया। तो इस तरह से कुछ आसानी से टिप्स आप फॉलो करके इसी तरह से आप डिलीट कर सकते हैं फेसबुक पेज को। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.